जो समाज का कायदा है, सोशल नॉर्म है कि हम शादी में देखते हैं लड़का आपको क्या होगा, लंबा होगा, लड़की से उम्र में बड़ा, शिक्षा में बड़ा, शिक्षा में ज़्यादा, लंबाई में बड़ा, हर चीज़ में उसको ऊपर रखना है। तो उसकी वजह से, और वो उल्टा हो रहा है इसमें, और वो शायद नहीं हो रहा है, ये क्या वजह है उसके हीन भावना की? मेल को प्रॉब्लम है, फीमेल को प्रॉब्लम नहीं है। अच्छा, हम थोड़ा सा इसके जो मुख्य पात्र हैं उनको देखें। तीन मुख्य पात्र हम इसमें लेते हैं, सलीम है, मिथिलेश बाबू है और बीना है। और दो पुरुष यानी मिथिलेश बाबू और सलीम, यदि इनको हम आमने सामने खड़ा करते हैं तो आपको क्या लगता है इन दोनों में क्या अंतर है? अच्छा, इस सवाल को ऐसे करते हैं, इसमें कौन पर्याप्त मर्द है? आप देखेंगे कि जो मिथिलेश बाबू हैं उनको पूरी दुनिया क्या कह रही है, छोटे बाबू। वो एक पॉइंट पर कहते हैं कि मुझे शुक्ला जी कहिए, उनका नाम है मिथिलेश शुक्ला। तो ये सिर्फ उनका, उनका, उनकी हीन भावना, उनकी समस्या है, या लगातार ये समाज आसपास हर चीज उनको ये एहसास करा रही है कि तुम कमतर हो और तुम पर्याप्त मर्दानगी तुम में नहीं है। आप मिथिलेश बाबू की चाल ढाल देखिए, वो कैसे चलते हैं। बस से उतरते हैं तो जब स्वागत करने लोग आते हैं तो कितना असमंजस में हैं, हिचकिचा रहे हैं, और कहाँ पे वो क्या आगे बढ़ के निर्णय ले रहे हैं। तो हम आम तौर पर जब समाज, हम इन फिल्मों को देखते हैं, सीरियल्स देखते हैं, अपने आसपास देखते हैं, तो शायद ये जो समाज के कायदे हैं इनको, ये इतने घुले मिले हुए हैं कि हम अलग से नहीं उनकी पहचान कर पाते हैं।
और हमें नहीं पता चलता कि हम कॉमेडी सर्कस में या टीवी रियलिटी शोज़ भी जो आते हैं, हम क्यों भारती को देख के हंसते हैं या पुरानी ज़माने के फ़िल्मों में हम टुनटुन को देख के हमको क्यों हँसी आती थी और फिर किस तरह के कैरेक्टर्स आपको बनाए जाते हैं और उसमें समाज के कायदे किस तरह से काम करते हैं। तो यहाँ यदि दो पात्रों को हम लें तो मिथिलेश बाबू जो हैं उनमें हीन भावना क्यों आई है, इसको थोड़ा हम देखें। और उनके किस किस व्यवहार से आपको लगता है कि उनमें हीन भावना है और वो पर्याप्त मर्दानगी की कमी उनमें लग रही है? फ़िल्म ये इसके बारे में कुछ नहीं कहती है, लेकिन क्या आपको इतना हिस्सा देख के कोई अंदाज़ा होता है कि आखिर क्यों उन्होंने अभी तक शादी नहीं की? जिम्मेदारियों में उलझे हुए थे। और कोई नहीं, लेकिन बहन की देखभाल करने में तो भाभी की भी भूमिका होगी, वो शादी करके भी वो भूमिका अदा कर सकते थे। यहाँ पर आपने जो बात कही कि वो रक्षक नहीं है, लेकिन क्या फ़िल्म का जितना हिस्सा हमने देखा कहीं भी मिथिलेश बाबू रक्षक की भूमिका निभाते हुए नज़र आते हैं या नहीं? वो अपना रोल नहीं छोड़ रहे हैं। लेकिन ये जो सवाल है कि क्या इस पूरे हिस्से में हमको ये कहीं दिख रहा है कि मिथिलेश बाबू पुरुष की जो एक रक्षक की भूमिका है, जो एक प्रोटेक्टर की भूमिका है, वो निभा रहे हैं कि नहीं? ठीक है, ये मान लिया उनमें असुरक्षा है, ये मान लिया कि हीन भावना है, लेकिन क्या इसके साथ वो जो पुरुषों के गुण माने जाते हैं कि आपको प्रोटेक्ट करना है, वो कहीं हमको दिखाई पड़ता है? वहाँ पे सब्जी वाले से जो बात कर रहे हैं, ऑटो वाले के वो अचानक प्लान बदलते हैं और उस तरीके से, और कहाँ? यूनिवर्सिटी में, या फिर जो एक पुरुष की भूमिका है, आप देखिएगा रिक्शे से जब उतरते हैं तो चूँकि वो नौकरी कर रहे हैं, कमा रहे हैं, पैसा कौन दे रहा है? पैसा पैसा देने के मिथिलेश जी। तो इसको हम यदि थोड़ा सा ऐसे समझने की कोशिश करें कि हमारे समाज में ये जो दो डिब्बे बनाए दिए जाते हैं, एक औरत का और एक मर्द का। और उस डिब्बे में आपको तरह तरह के गुण, मान लीजिए दो डिब्बा है, हालाँकि दो डिब्बा भी नहीं है, कई डिब्बे हैं बीच में, लेकिन समाज उसको मानता नहीं है। लेकिन मोटे तौर पर यदि हम इसको ऐसे समझने की कोशिश करें कि दो खाने हैं, दो डिब्बे हैं, एक औरत का डिब्बा है और एक मर्द का डिब्बा है। दोनों खानों के काम बटे हुए हैं, बटे हुए हैं, बटे हुए हैं कि नहीं? इसमें काम आके वो पकौड़ा कौन बना रहा है? बाजार दोनों गए हैं, वो बना रही है। नौकरी कौन कर रहा है? जबकि ये पढ़ी लिखी है, एमए है, नौकरी इसका कोई प्रस्ताव भी नहीं है कि वो आगे नौकरी करेगी। ये भी एक इंडिपेंडेंट महिला है, लेकिन एक जो पत्नी की भूमिका है, यानी शादी के बाद सुबह उठ के दूध लेने का काम। आप छोटी छोटी चीजों पर ध्यान दीजिए, वो किस तरीके से वो कहती है कि अभी तुम सीढ़ी पर इंतजार कर रहे हो, आगे से मैं इंतजार करूंगी। तो ये काम बटा हुआ है दोनों डिब्बों का, गुण भी बटा हुआ है। जब वो देखने जाते हैं बरेली में उसको, और जब इन दोनों की बातचीत होती है, डाइनिंग टेबल का आप सीन याद कीजिए, कौन घबराया हुआ है, कौन नर्वस है? मिथिलेश जी क्या कर रहे हैं? कटोरी एक साथ दो तीन कटोरी दाल की रख लेते हैं, उसको कौन दुरुस्त करता है? बीना करती है। आमतौर पर हम क्या मानते हैं? निर्णय लेना, फैसला करना, पहल करना, इनिशिएटिव लेना, ये सारा किसका काम है? पुरुष का। लेकिन ठीक उल्टा इसमें हम देख रहे हैं कि वो बीना कह रही है, वो कहती है कि इस शादी से उसको इनकार नहीं है, ये शादी मंजूर कर रही है। वो कौन आके कह रहा है? तो काम बटा हुआ है, रोल बटा हुआ है। यहाँ तक कि जब बीना कहती है कि आप मेरा पता के साथ आप ईमेल आईडी भी ले लीजिए, उस पे भी हंसी आती है, क्योंकि आमतौर पर हम मानते हैं कि टेक्नोलॉजी और बाकी चीजों पे भी पहले अधिकार और पहले पहुंच किसका है?
पुरुषों का। हमारे अपने घरों में भी यदि हम अपनी माओ को देख लें, शायद यदि अपनी पीढ़ी में बहुत सारे घरों में वो भूमिकाएँ बदली हैं तो हम पिछली पीढ़ी में देख लें तो हम क्या देखते हैं कि एक्सेस किसके पास है, टेक्नोलॉजी किसके पास है, बैंक कौन जाता है, बैंक का खाता किसके नाम है, कंप्यूटर कौन चलाता है, कंप्यूटर पर कितने वक्त कौन रहता है, फैसला घर के कौन लेता है, ये सारा बटा हुआ है। यानी समाज ये जो दो खाने बनाए हुए हैं उसमें हमने मोटे तौर पर बांट दिया है काम को, ज़िम्मेदारी को, गुणों को और नियमों को, नॉर्म्स को। नियम जिसको हम नॉर्म अंग्रेजी में कहते हैं, कायदा शब्द भी उसके लिए इस्तेमाल होता है कि अच्छा आप स्कूटर वाला सीन याद कीजिए। हाँ, स्कूटर की सीट की हाइट पहले उन्होंने कम करवाई थी। पहले उनको उससे दिक्कत नहीं थी, उनको अपना कद मालूम है और उनको किसमें सहूलियत होगी ये मालूम है, तो उन्होंने उसकी सीट नीचे करवाई थी ताकि उनका पैर वो जैसे साइकिल चलाने पर और स्कूटर रोकने पर तो एक पाँव अड़ाना पड़ता है ना, तो वो ज़मीन पर पहुँच जाए। लेकिन जैसे ही वो शादी के रिश्ते में जाते हैं, जिसका नॉर्म ये है कि पत्नी आपसे इंफीरियर होगी, तो उनको ये फिर लगता है कि इतनी सीट नीचे है तो पत्नी तो हमसे ऊपर ही हो जाएगी। तो वो कैसे करते हैं कि चाबी का गुच्छा पॉकेट में रख के बहाना बना देते हैं कि स्कूटर खराब है। हम देख रहे हैं कि नॉर्म्स बटा हुआ है और हर जगह वो नॉर्म का पालन भी कर रहे हैं। ठीक है, उनमें हीन भावना है, लेकिन उसके साथ साथ जो पुरुष होने का जो उनका रोल है या जो पुरुष होने का जो भी नियम कायदा है उसको वो फॉलो करने की कोशिश कर रहे हैं। और जहाँ कहाँ कहाँ टूटता है, जैसे आपने शुरू में देखा होगा वो पूजा पाठ कर रहे हैं। पूजा पाठ किसका काम माना जाता है? ज्यादा औरतों का। पुरुषों को फुर्सत कहाँ कि घंटी डोलाएँ, बहुत होगा तो चलते चलते जाके हाथ जोड़ लेंगे या, लेकिन आम तौर पर व्रत, त्योहार, पूजा पाठ ये किसका जिम्मा माना जाता है? महिलाओं का। लेकिन इसमें कौन कर रहा है? और दिलचस्प ये है कि मिथिलेश जी कई जगह समाज के कायदे को तोड़ रहे हैं, लेकिन कई जगह उसका पालन भी कर रहे हैं। ऐसा नहीं है कि वो पूरी तरह से औरताना हो गए हैं या औरत के डिब्बे में चले गए हैं।
वो अपनी मर्दानगी कायम करने का भरसक प्रयास करते हैं, वो चाहे स्कूटर के जरिए हो। और यदि आप पूरा शादी का सीन याद कीजिए तो जब हम कहते हैं ना कि ये समाज हमको इन नियमों का पालन कराता है, तो ये सारे इंस्टीट्यूशंस यानी जितनी संस्थाएँ हैं, वो चाहे शादी की भी संस्थाएँ हों, चाहे रिचुअल्स हों, जो रीति रिवाज हैं, या जो पूरा शादी का जो पूरा प्रपंच है, उसमें भी आपको बार-बार ये एहसास कराया जाता है। आप उस सीन को याद कीजिए जब दोनों बैठे हैं, ये जो कपल है और उनकी जो फोटो खींची जाती है, तो आम तौर पर शादीशुदा जोड़े के जो फोटो है वो किस तरीके से है, उसमें हमेशा पुरुष एक सुपीरियर पोजीशन में नजर आता है। लेकिन इनको लगता है कि इनका तो कद कम है तो कैसे होगा, तब पत्नी जो कि सिचुएशन को समझ रही है वो बीच का रास्ता निकालती है, क्योंकि ये इंस्टीट्यूशन आपको बराबरी का संबंध नहीं देता है। शादी संस्था भी अंततः लड़की को कमतर मान करके ही चलती है। इसीलिए जब लड़की के लिए आप लड़का खोजने जाते हैं तो लड़की से ऊपर ही आप हर चीज देखते हैं, वो इनकम से लेकर के हर चीज में, पढ़ाई से, लड़की की पढ़ाई में भी यही होता है कि भैया उतना ही पढ़ाओ, ज्यादा पढ़ लिखे, पढ़ लिख लेगी तो इससे ज्यादा पढ़ा लिखा लड़का कहाँ से आएगा। और यदि लड़की ने एमए कर लिया तो अब बीए लड़के से तो हम शादी करेंगे नहीं। तो हर इंस्टीट्यूशन ये डिमांड कर रहा है कि आप जो पुरुष है उसको आप ऊपर रखें। तो इस फिल्म में यदि हम देखते हैं दो तीन चीजों को कि मिथिलेश जी को हीन भावना क्यों है, तो वो एकदम स्पष्ट है कि जो समाज के नॉर्म्स हैं पुरुषों के लिए, जो मर्दानगी के सिंबल्स हैं, जो मर्दानगी के प्रतीक हैं। आप देखिएगा जो सलीम आता है वो कैसे धौल धप्पा करता है और कैसे बैठता है, एकदम ऐसे फैल के बैठता है, उसकी पूरी जो बॉडी लैंग्वेज है वो एकदम मर्दान, मर्दाना है। और ये जो चलते हैं ये कैसे चल रहे हैं, ये पीटने भी जा रहे हैं तो ऐसे ऐसे।
और लड़कियों के साथ भी क्या होता है? जो लड़की ऐसे तन के चलती है तो उसको कहा जाता है कि थोड़ा कंधा सिकोड़ के, टांग फैला के मत बैठो, टांग समेट के, क्योंकि उठने बैठने का ढंग हर चीज बटा हुआ है। हम लोग इसको जेंडर कहते हैं, यानी एक ऐसी अवधारणा जो कि गढ़ी हुई है, बनाई हुई है, वो जो चीजों को खानों में बांट दे।